Good morning students, my name is Vinay Gaur और आज हम एक्सरसाइज नंबर 1.4 के क्वेश्चंस करेंगे। दो क्वेश्चंस है अपने पास, उसमें अपना टॉपिक है visualise the decimal expansion of rational numbers by using successive magnification. अपन ने प्रीवियस लेक्चर्स में डिस्कस कर रखा है कि रेशनल इरेशनल नंबर को अपन कैसे डिनोट करते हैं नंबर लाइन पे। यहाँ पे अपन रेशनल नंबर्स को डिनोट करेंगे जो किस किस फॉर्म में अपन को बस डेसिमल एक्सपेंशन की फॉर्म में होंगे। ठीक है, आप जानते हैं कि यहाँ पे नंबर लाइन है, यहाँ पे जैसा कि देख, देखा जा सकता है कि नंबर लाइन में होल नंबर, इंटीजर और नेचुरल नंबर मैंने यहाँ पे इजीली ड्रॉ कर रखे हैं। ठीक है, और आप भी इजीली ड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन जो नंबर से अपने डेसिमल एक्सपेंशन वाली फॉर्म है, जैसे वन और टू के बीच में कहीं वैल्यू होगी वन पॉइंट टू, टू और थ्री के बीच में होगी टू पॉइंट थ्री या टू पॉइंट थ्री थ्री थ्री, ठीक है, थ्री और फोर के बीच में होगी three point one, three point two, three point four. तो जो भी ये वैल्यू है अपनी, उनको अपन कैसे नंबर लाइन पे ड्रॉ करेंगे उसका अपन एक आइडिया लेंगे और देखेंगे सक्सेसिव मैग्निफिकेशन मेथड होता क्या है। तो सबसे पहले अपन देखते हैं यहाँ पे 3.765 जो नंबर है अपना वो क्या है, थ्री एंड फोर के बीच में है। कहाँ पे है, थ्री और फोर के बीच में। जैसे थ्री पॉइंट थ्री और फोर के बीच में क्या आएगा, थ्री पॉइंट सेवन आ जाएगा अपना, या फिर थ्री पॉइंट सेवन सिक्स वैल्यू भी पूरी ओवरऑल वैल्यू कहाँ कहाँ होगी, थ्री और फोर के बीच में ही होगी। तो आप लोगों को क्या करना है, नंबर लाइन को थोड़ा एक्सटेंड करना है और उसमें ओनली थ्री और फोर नंबर ही अपन आपको यहाँ पे देखने हैं। यहाँ पे क्या था थ्री पॉइंट सेवन सिक्स फाइव, इसलिए मैंने यहाँ पे थ्री और फोर यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दिया है। ये नंबर लाइन को मैंने थोड़ा और लार्ज कर लिया और कौन ओनली कौन सा पार्ट ले लिया, थ्री और फोर वाला ले लिया। ठीक है, अब इसको क्या करना है, अपन को टेन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है। कितने पार्ट्स में, टेन इक्वल पार्ट्स में। तो अपन को कितनी लाइनें ड्रॉ करनी पड़ेगी मिड में, नाइन लाइन। देखिए one two three four five six seven eight and nine. ठीक है, ये नाइन लाइन ड्रॉ की मैंने। तो ये किन किन पॉइंट को शो करता है, देखिए यहाँ पे ये वाला पॉइंट, फर्स्ट वाला पॉइंट थ्री पॉइंट वन को शो करेगा, सेकंड वाला थ्री पॉइंट टू को शो करेगा, थर्ड वाला थ्री पॉइंट थ्री को शो करेगा। ठीक है, ऐसे ही थ्री पॉइंट सेवन कहाँ पे आएगा, यहाँ पे three four five six and seven, three point seven यहाँ पे आएगा और थ्री पॉइंट एट यहाँ पे आएगा। ठीक है, अब थ्री पॉइंट सेवन और थ्री पॉइंट एट के बीच में ही कहीं वैल्यू अपन को three point seven six five value अपन को फाइंड आउट होगी। तो क्या करेंगे अपन, एक और ले लेंगे नंबर, एक और नंबर लाइन ड्रॉ करेंगे।
जिसमें अपन ओनली 3.7 और 3.8 को ही यहाँ पे रिप्रेजेंट करेंगे और उसके बीच में अपन को वापस वही 10 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है। One two three four five six seven eight and nine. ठीक है, यहाँ पे थोड़े मैंने इक्वल नहीं आए यहाँ पे, लेकिन आप इक्वल मान सकते हैं, इनको सपोज कर सकते हैं। ठीक है, तो 3.7 के बाद क्या आएगा यहाँ पे, 3.71 आएगा यहाँ पे, ये होगा 3.72, ये 3.73। ठीक है, ऐसे ही 3.76 कहाँ पे आएगा, 3 4 5 एंड 6। तो ये वाला पॉइंट जो होगा अपना वो किसको डिनोट करेगा, 3.76 को डिनोट करेगा, और ये वाला पॉइंट जो होगा अपना 3.77 को डिनोट करेगा। ठीक है, ऐसे ही ये क्या होगा, 3.78, 3.79 और ये क्या हुआ 3.80। ठीक है, 79 के बाद 80, 80 यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे क्या था 3.7 को 70 भी लिख सकते हैं अपन। ठीक है, अब क्या करना है अपन को 3.76, 3.77 के बीच में ही कोई वैल्यू क्या आएगी अपने पास, 3.765 आ जाएगी। तो क्या करना है, इसको एक और बार एक्सटेंड करना है, जिसमें क्या कौन से नंबर आएंगे ओनली 3.76 और 3.77। तो 3.76 और 3.77। ठीक है, वापस 10 पार्ट इक्वल पार्ट में 1 2 3 4 5 6 7 8 एंड 9। ठीक है, अब 9 पार्ट्स में डिवाइड कर दिया इसको। वापिस ये वाला जो नंबर होगा वो किसको शो करेगा, 3.761 को। ये वाला पॉइंट जो होगा सेकंड वाला 3.762 को रिप्रेजेंट करेगा। ऐसे ही 3.765 का आएगा 2 3 4 एंड 5। तो ये वाला नंबर होगा अपना 3.765। और यही अपन को आइडिया लगाना था कि नंबर लाइन पे ये कहाँ पे होगा। तो बेसिकली देखा जाए ये नंबर कहाँ पे होगा, 3 एंड 4 के बीच में होगा। ठीक है, 3 और 4 के बीच में भी अपन देखा अपन ने तो कहाँ होगा, 3.7 और 3.8 के बीच में होगा। फिर 3.7 और 3.8 को मैंने देख लिया, ये, ये जो पार्ट था अपना उसके 10 इक्वल पार्ट्स किए मैंने यहाँ पे, और उनको 3.71, 3.72, 3.73 ऐसे पार्ट नंबर दे दिए मैंने। और यहाँ पे 3.76 आया अपने पास और 3.77 आया। इसको मैंने और लार्ज किया क्योंकि अपन को 765 चाहिए था, तो 3.76 और 3.77 के बीच में यहाँ कहीं 3.765 नंबर अपना यहाँ पे फाइंड आउट हो चुका है। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन है अपना 4.26 bar up to 4 decimal place, इसकी वैल्यू, इसकी, इसका मीन क्या हुआ 4.2626।
क्योंकि क्या हुआ, ये टू सिक्स क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है, तो टू सिक्स टू सिक्स। तो ये क्या आएगा, फोर पॉइंट टू सिक्स कहाँ आएगा अपने पास, फोर और फाइव के बीच में कहीं आएगा। तो अपन इजीली क्या करेंगे, फोर और फाइव, फोर पॉइंट, अब वापस वही टेन इक्वल पार्ट्स में डिनोट कर देंगे, इसको इक्वल पार्ट्स में बांट देंगे, one two three four five six seven eight and nine. तो फोर पॉइंट टू कहाँ पे आएगा, एक प्लेस देखो अपना, तो फोर पॉइंट वन यहाँ पे है, फोर पॉइंट टू यहाँ पे है और फोर पॉइंट थ्री यहाँ पे। तो फोर पॉइंट टू और फोर पॉइंट थ्री के बीच में ही ये वैल्यू अपनी फाइंड आउट हो जाएगी। तो अपन क्या करेंगे, एक और बार, एक और बार नंबर लाइन को रिप्रेजेंट करेंगे और यहाँ पे फोर पॉइंट टू और फोर पॉइंट थ्री लिख देंगे, ठीक है। इसके बाद अब फोर पॉइंट टू सिक्स चाहिए अपन को, तो वही वापस वही टेन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दो, one two three four five six seven eight and nine. तो ये क्या होगा अपना नंबर फोर पॉइंट टू वन, ये वाला नंबर होगा फोर पॉइंट टू टू, ये फोर पॉइंट टू थ्री। तो अपन को फोर पॉइंट टू सिक्स कहाँ पे फाइंड आउट होगा, two three two four two five और टू सिक्स। तो फोर पॉइंट टू सिक्स नंबर अपना ये वाला हो जाएगा, ठीक है। अब फोर पॉइंट टू सेवन यहाँ पे होगा, फोर पॉइंट टू सेवन, वापस लार्ज कर दो इसको, four point two six, four point two seven, वापस टेन इक्वल पार्ट्स में one two three four five six seven eight nine, eight और ये नाइन, ठीक है। तो क्या हुआ, फोर पॉइंट टू सिक्स के बाद क्या है, टू, तो four point two six one तो ये वाला नंबर है अपना, four point two six two ये वाला नंबर है, और four point two six three ये वाला नंबर है, फोर पॉइंट टू सिक्स थ्री, ठीक है। तो टू सिक्स टू आ गया अपने पास, टू सिक्स थ्री आ गया, तो फोर पॉइंट टू सिक्स टू और फोर पॉइंट टू सिक्स थ्री के मिड में ही अपन को क्या फाइंड आउट होगा, four point two six two six. Again देखिए आप, फोर पॉइंट टू सिक्स टू, ठीक है, four point two six three, again ten equal parts में one two three four five six seven eight and nine. अब क्या होगा यहाँ पे, ये four point two six two one, two three four five and six, तो ये, ये वाला नंबर कौन सा होगा अपना, four point two six two six.
ये वाली वैल्यू कहाँ आएगी अपने पास? 4.262 और 4.263 के मिड में। ठीक है? तो इस तरीके से अपन को नंबर लाइंस को एक एक डेसिमल एक्सपेंशन के बाद अपन को लार्ज करना है और वो नंबर अपन को यहाँ पे देखना है। आप यहाँ पे नोटिस करेंगे कि जो 3.765 था, इसमें कितने डिजिट थे? तीन डिजिट थे। कितने डिजिट थे? तीन डिजिट। तो अपने पास लाइन कितनी बनी? तीन। वन, टू एंड थ्री। यहाँ पे कितने? फोर डेसिमल प्लेस। तो कितनी लाइनें बनी कम लगभग? One, two, three and four. तो मतलब जितनी डेसिमल एक्सपेंशन अपन को रिप्रेजेंट करना है उतनी ही लाइनें यहाँ पे बनेगी। यदि यहाँ पे 10 डेसिमल एक्सपेंशन तक होता तो कितनी लाइनें बनती? 10। तीन तक है तो तीन, दो तक होती तो दो। ठीक है, तो इस तरीके से आपको सक्सेसिव मैग्निफिकेशन मेथड जो है उसका यूज करना है और नंबर लाइन पे इरेशनल नंबर को रिप्रेजेंट करना है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.